जो क्वेश्चन पेंडिंग, क्योंकि एक्स्ट्रा क्लासेस जो है वो डाउट के लिए रख रहे हैं हम सिर्फ। आज एक क्वेश्चन मुझे याद आया, बीच में मैंने छोड़ा हुआ था, वो कर लेते हैं। ये हो गया था ना शायद, ये नहीं हुआ था, क्यों नहीं हुआ ये रिवैल्यूएशन? ये नहीं है, डिस्पोजल है इसमें शायद, यानी एक दो क्लास लग जाएगी इसमें। ये नहीं हुआ ना, ये मुझे ही कराना है। चलो पहले ये कर लेते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए, गुड इवनिंग। ये हमारा machinery account, date, particular amount, date, particular amount, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन भी पढ़ते जाते हैं और करते जाएंगे। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के नाम से है, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर के नाम से है। देखिए हुआ क्या, कहता है a company provide depreciation plant and machinery 20% on reducing method, यानी हमारे पास रेट जो है वो है दैट इज डब्ल्यू डी वी और 20% के हिसाब से हमारा रेट लगना है, ठीक है। आगे देखें तो क्या कहता है, ऑन फर्स्ट अप्रैल 2019, 1 अप्रैल 2019 को the balance of plant and machinery account was, तो 1 अप्रैल एक चार 2019। तो पहली बात यहाँ पे वर्ड इस्तेमाल किया गया है बैलेंस, तो नई नहीं है ये, पुरानी है। दैट इज बैलेंस की बात करें तो हमारे पास 5 लाख रुपए का है, 5 लाख रुपए का हमारे पास एसेट्स है। आगे कहता है इट वाज डिस्कवर्ड 1920, यानी हमें कुछ 31/3/2020 और 1/4/2019 इन दोनों के टाइम के बीच में, यानी 19-20 में हमें कुछ मिला। डिस्कवर्ड का मतलब पाया, और क्या मिला होगा? मिस्टेक्स, उसी को हम ठीक करेंगे। दैट इज कहता है कि एक 25,000 रुपए का रिपेयर करवाया था 30 जून 17 में, मतलब कुछ साल पहले। ये बैलेंस तो आपको 19 का है, लेकिन 19 की बात नहीं बता रहा, कुछ साल पहले 17 में रिपेयर करवाया था, हैड बीन कैपिटलाइज। तो सर रिपेयर जो होता है ना वो कभी कैपिटलाइज नहीं होता, ये तो नॉर्मल खर्चा है, प्रॉफिट एंड लॉस में जाना चाहिए। तो जो ये पार्ट आपने रिपेयर कराया होगा कुछ साल पहले, तो इसका मतलब अगर उसको आपने कैपिटलाइज करा हुआ है तो मशीनरी में जुड़ा हुआ होगा, तो हमें यहाँ से हटाना है। तो हम डायरेक्टली यहाँ से 25,000 नहीं घटा सकते, क्योंकि इस 25,000 की वैल्यू कब की है? 30 जून की, और ये वाली वैल्यू कब है? 19 की। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले हमें इसको 19 तक लेके आना होगा, ठीक है। तो अगर मैं इसको 19 तक लेके आऊं, किसको, कब था ये? 30 जून 2019, 30 6 2019, नहीं 17, 17 में कितने का वैल्यू था? तो अगर मैं इसके वैल्यू को माइनस प्लस करूँ तो सबसे पहले डेप हमने लगाया होगा इसके ऊपर 20% के हिसाब से, तो 9 मंथ का लगेगा इस पर डेप। तो 25,000 पे 20% 12 इंटू में 3 डिवाइडेड बाई 3 इंटू 9, ये आ गया 3750, ये डेप्रिसिएशन लग गया होगा, दैट इज 21,250 आ गया। ये किस डेट पे आ गया? 1/4/2018। अब एक साल का और डेप लग गया होगा, 31/3/2019, तो फिर से 20% लगा होगा, यानी 4250। और अगर हम आगे देखें 4250 माइनस कर दें तो सर इसकी वैल्यू आज की डेट पे, आज की डेट का मतलब 1/4/2019 वाले डेट पे इसकी वैल्यू कितनी रह गई है? इस 17,000 को इसमें जो जोड़ा हुआ है वो अननेसेसरी जोड़ा हुआ है, तो लेस कर देते हैं, यहाँ से लेस कर देते हैं, कितना? 17,000, ठीक है, इसमें से लेस हो जाएगा। ऑल्दो मैं सबसे पहले तो जो यहाँ पे लिखूँगा टू बैलेंस हम बाद में लिख लेंगे, अकाउंटिंग की पोस्टिंग बाद में देखेंगे, पहले यहां तक समझ में आया। अब दूसरा क्या कहता है सर, एक पचास हजार रुपए का एक जो था ना, दूसरा क्या कहता है सर, एक पचास हजार कॉस्ट का मशीन परचेज किया था अक्टूबर सोलह में, has been treated as a ordinary goods. अब सर ऑर्डिनरी गुड्स का मतलब क्या होता है, हमने खरीदा मशीन लेकिन हमने उसको नॉर्मल खर्चा मान लिया, तो इसके अंदर जुड़ा हुआ होगा या नहीं होगा? नहीं होगा जुड़ा हुआ, नॉर्मल खर्चा, क्योंकि क्या कहता है कि पचास हजार का मशीन खरीदा और उसको ऑर्डिनरी गुड्स मान लिया, तो हमने तो ट्रेडिंग में दिखा दिया होगा इसको, और जब ट्रेडिंग में दिखा दिया होगा तो बैलेंस शीट के एसेट्स में कैसे जुड़ सकता है ये, जबकि ये जुड़ना चाहिए। तो ये वाला तो नहीं जुड़ना चाहिए तो माइनस कर दिया, और जो पार्ट जुड़ना चाहिए उसको वापस से ऐड करेंगे, लेकिन कितना ऐड करेंगे सर, ये वैल्यू दे रहा है दो हजार सोलह का, तो सबसे पहले हमें इसको उन्नीस तक कन्वर्ट करना पड़ेगा, यानी that is ये डेट आ गया एक चार, सॉरी कब का डेट है हमारा वहां, एक अक्टूबर, एक दस, और ये था मशीनरी, तो पहले छह महीने का डेप लगेगा, तो छह महीने का डेप्रिसिएशन पांच हजार, दैट इज पैंतालीस हजार, ये आ गया एक चार सत्रह, फिर से डेप्रिसिएशन लगेगा, अब पूरे साल का नौ हजार, अब ये आ गया एक चार अठारह, फिर डेप्रिसिएशन लग के छत्तीस हजार बचा, अब सेवेंटी टू, ठीक है, अब आ गया एक चार उन्नीस, है ना, अब इस पे से डेप माइनस कर दो जरा, छत्तीस हजार अट्ठाईस आठ सौ, यानी सर देखा जाए तो ऐड कर देना चाहिए हमें अट्ठाईस आठ सौ। समझ में आई बात आप, यहां तक कोई दिक्कत? इसको मैंने माइनस करा है और इसको ऐड किया है। कह रहे हैं बच्चे सर स्क्रीन ब्लर है, एक मिनट चेक कर लेते हैं, ब्लर नहीं, एक बार आप रिफ्रेश करिए क्लियर हो जाएगा, इंटरनेट का इशू होगा आपके साइड से, यहाँ मैंने देख लिया, ठीक है, ठीक है। चलिए सर आगे क्या कहता है क्वेश्चन, यहां तक क्लियर हो गया आपको। आगे कहता है question, management want to correct this mistake, तो जो मैंने ये माइनस प्लस करा है ना, तो ये करेक्ट करा है मिस्टेक को, ठीक है। तो ये चाहता है प्रिपेयर ईयर एंडिंग इकतीस मार्च दो हज़ार बीस, सिर्फ एक साल का ही बनाना है, ज्यादा नहीं बनाना। आप प्लांट कॉस्ट चालीस हजार तीस सितंबर अठारह। अब एक बात और कह रहा है, एक और प्लांट था जो कि चालीस हजार रुपए को कॉस्टेड मतलब खरीदा गया था तीस अठारह का, स्क्रैप्ड। स्क्रैप्ड का मतलब होता है सर इसको जीरो रुपए में बेच दिया, मतलब खत्म हो गया ये। And replace the modern plant इकतीस दिसंबर, यानी इकतीस दिसंबर को ये जीरो हो चुका है।
यानी यहाँ पे एंट्री आ जाती है एक और प्लांट की, जो कहाँ होगा सर, अगर बात कर रहा है अठारह में तो इसी के अंदर जुड़ा होगा वो भी प्लांट, है कि नहीं, इसी के अंदर एडिड ही होगा प्लांट, क्योंकि ये बैलेंस है। और वो प्लांट खरीदा था कब, दो हज़ार अठारह में, तो इसी के अंदर एडिड होगा, तो वो भी जीरो हो गया। तो हमें इस प्लांट में से दो टुकड़े करने पड़ जाएंगे फिर से। यानी हमारे पास जो पांच लाख का है, एक तो ये वाला पोर्शन तो आ ही गया, इसमें से हमें वो पोर्शन भी हटा देना होगा जो कि पोर्शन बिक रहा है, सिंपल सी बात है, ताकि हम एक्चुअल डेप्रिसिएशन लगा पाए। तो यानी ये चालीस हजार, लेकिन हम डायरेक्टली चालीस हजार सर माइनस नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते सर चालीस हजार? चालीस हजार दो हजार अठारह की, और ये सारी वैल्यू हम लेके चल रहे हैं दो हजार उन्नीस का लेके चल रहे हैं। और हमने एक नई मशीनरी खरीद लिया इकतीस दिसंबर उन्नीस में, कितने का, साठ हजार का। तो नाउ सबसे पहले हम चालीस हजार वाले पार्ट को हम देखते हैं कि क्या हो सकता है। एक नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं चालीस हजार वाले पार्ट को। तो एक और हमारा पार्ट था दैट इज फोर्टी थाउजेंड का, डेटेड जो है वो किस डेट पे खरीदा गया था सर, ये तीस सितंबर दो हजार अठारह, यानी सर तीस नौ दो हजार अठारह में खरीदा गया था। कितने का, चालीस हजार का खरीदा गया, जो स्क्रैप हुआ है। तो सर इस पे डेप्रिसिएशन लगा होगा हमारा सिक्स मंथ का, सिक्स मंथ का लग गया होगा ना, दैट इज आपका लग गया होगा दो हजार, है कि नहीं। तो दो हजार लगा होगा तो बचा होगा अड़तीस, हाँ तो ट्वेंटी परसेंट, अच्छा चार हजार लगा होगा, चार हजार लगा होगा तो बचा कितने का, छत्तीस हजार। ये डेट आ गया एक चार दो हजार उन्नीस। नाउ क्वेश्चन में क्या कहना है, अगर हम क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है कि ये जो साठ हजार रुपए का है वो इकतीस दिसंबर को रिप्लेस किया गया, यानी अगर इसको स्क्रैप करने की बात करोगे तो इकतीस दिसंबर तक तो इस्तेमाल किया इसने, यानी इकतीस बारह दो हजार उन्नीस तक इस्तेमाल किया, तो और कितने महीने का लग जाएगा, नाइन मंथ का। अगर नौ महीने का मैं छत्तीस हजार पे डेप्रिसिएशन निकालूं, <clears throat> ट्वेंटी परसेंट बारह इंटू में नौ, चौवन सौ रुपए, कितने आ गए, चौवन सौ। तो फाइनली अगर इस प्लांट की बात करें तो चौवन सौ और छत्तीस हजार, तो तीस हजार छह सौ रुपए का बचा है, लेकिन हम बेच नहीं पाए। ये पूरा का पूरा अगर मैं सेल की बात करूं तो सेल कितने का हुआ, जीरो का, और हमारा पूरा का पूरा ये लॉस हो गया तीस हजार छह सौ का। तो हमें डेप्रीशिएशन के पर्पस से और एक्चुअल कैलकुलेशन के पर्पस से यहां पे एक अप्रैल दो हजार उन्नीस यानी छत्तीस हजार का पार्ट है, जो कि छत्तीस हजार का पार्ट हमें यहां से माइनस कर देना चाहिए, लेस जो पार्ट हमारा सोल्ड हो गया है ना, दैट इज कितने का, छत्तीस हजार। अब जो हमारे पास प्लांट बचा है ना पुरानी मशीनरी को एड लेस करके, उस पे हमें करंट ईयर का डेप्रिसिएशन चार्ज करना।
नहीं वो तो लॉस था हमारा एक अप्रैल तक के डिजिट। देखो तीस हजार जो छह सौ था वो एक अप्रैल का नहीं है, वो बारह इकतीस बारह का है। हम किस टाइम के वैल्यू को कंपेयर कर रहे हैं, तो इसलिए मैंने वहां पे लिख दिया है। तो नाउ अब जो मेरे पास बचेगा ये पांच लाख प्लस सत्रह हजार, सॉरी माइनस सत्रह हजार प्लस अट्ठाईस हजार आठ सौ और माइनस छत्तीस हजार, ये बचा चार पिछहत्तर आठ सौ। और इस पे अब हमारा करंट ईयर का डेप लग जाएगा, that is depreciation twenty percent, ये आ गया पिचानवे एक सौ साठ, ये करंट ईयर का डेप्रिसिएशन आ गया। मैं इसको सेपरेट कर देता हूं ऐसे, नीचे अलग है ये अलग है। चलिए ठीक है, करंट ईयर का, और इसके ऊपर डेप माइनस कर दोगे तो तीन सौ अस्सी छह सौ चालीस माइनस करके कोई फायदा नहीं है। ये देखिए यानी हमने इस पे लगा लिया। अभी भी एक मशीनरी है हमारे पास जो कि नई वाली खरीदी है, तो नई वाली जो खरीदी है उसका डेप्रिसिएशन यहीं साथ के साथ लगा देते हैं क्योंकि ज्यादा है नहीं, मैं देख पा रहा हूं। That is ये था आपका एम, अब एक आपने खरीद लिया एम टू सपोज कर लो, कितने का खरीदा आपने, साठ हजार का। इस पे आपने खरीदा कब, इकतीस बारह को, तो इस पे डेप्रिसिएशन लगेगा इकतीस तीन दो हजार बीस में, और डेप्रिसिएशन तीन महीने का लगेगा तो तीन महीने का आएगा एक हजार, ये बच गया, सॉरी तीन हजार, तो ये बच गया हमारा फिफ्टी सेवन। ठीक है, पहले आप एक बार वर्किंग नोट देख लीजिए, फिर हमारा सिर्फ पोस्टिंग का काम रह जाएगा इसमें। बताइए यहां तक कोई डाउट है? स्पेंड नई मशीनरी खरीदा है, कहता है कि replace with the modern plan, replace का मतलब एक खरीदा गया है। चलिए अब पोस्टिंग देखिए, बैलेंस बीडी, क्योंकि हम इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं, लेकिन बैलेंस आपने यहां लिखना पड़ेगा, पता है कितना है, पांच लाख। ठीक है, एक ही साल का बनाना है, और ये हमारा एक चार उन्नीस, फिर से आपने इकतीस बारह को टू बैंक से खरीद लिया, कितने का खरीद लिया, साठ हजार। अब रेक्टिफिकेशन की वजह से हमारे एसेट्स में बढ़ गया या घट गया। अगर मैं रेक्टिफिकेशन की बात करूं तो रेक्टिफिकेशन ये है बस, नीचे वाला पार्ट तो हमने एक साल का डेप निकालने के लिए किया, जैसे दो पार्ट कर देते थे, एक इधर एक इधर। और ये रेक्टिफिकेशन, रेक्टिफिकेशन में अगर एक्चुअल देखें तो भैया सत्रह हजार रुपए तो माइनस कर दिया आपने, अट्ठाईस हजार आठ सौ ऐड कर दिए, सत्रह हजार और माइनस अट्ठाईस आठ सौ कर दिए, तो ग्यारह हजार आठ सौ रुपए आपने एक्चुअल में मशीनरी में एडिशन हुआ है, ग्यारह हजार आठ सौ रुपए, ठीक है, ग्यारह हजार आठ सौ रुपए ऐड हुआ है। तो जो भी एडिशन हुआ है उसको हम थ्रू पी एंड एल से दिखा देंगे, प्रॉफिट एंड लॉस एडिशन कितने का, ग्यारह हजार आठ सौ। और ये काम कब कराया सर आपने, साल के एंड में, दैट इज इकतीस तीन बीस में, ठीक है। अब डेप्रीशिएशन लगाएंगे, सबसे पहले हम लगा लेते हैं जिस टाइम बेचा गया है, एक तो बीच में बिक गया, दैट इज इकतीस बारह को बिक गया, तो उसके ऊपर डेप्रीशिएशन, जो कि एक पार्ट बिका था तो उस पार्ट का डेप्रीशिएशन कितना बचता है करंट ईयर का, दैट इज ये वाला जो बैलेंस है ये करंट ईयर के अंदर काउंट हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो करंट ईयर के अंदर कितने आ गए, फिफ्टी। और सर इकतीस बारह को ही इसको बेचने पे हमें लॉस हो गया, तो इधर दिखा देंगे प्रॉफिट एंड लॉस। सर कितने का लॉस हो गया था आप देखेंगे तीस हजार छह सौ का टोटल लॉस है, तो ये आ गया हमारा तीस हजार छह सौ। और सर इकतीस तीन बीस में आपने डेप्रीशिएशन लगाना है, किस पे, पुराने वाले पे, ओल्ड वाले का हिसाब किताब, तो उस पे डेप्रीशिएशन जो लगा है ninety five one six zero. और इकतीस तीन बीस में ही आपको जो नई मशीनरी खरीदी है आपने, टू जिसे नाम दे देते हैं, न्यू मशीनरी जो खरीदी है उस पर भी लगेगा, कितने लग गए, तीन हजार। बस फाइनल हमारा ये कंप्लीट हो गया है। सिर्फ एक साल का बनाना था। देखो क्वेश्चन में अकाउंटिंग में इतनी मेहनत नहीं है, जो सारा का सारा मेन काम था किसमें था हमारा, इसके वर्किंग नोट में, है ना। तो अगर अकाउंटिंग देखें तो पांच लाख five seventy one, five seventy one और इधर आ जाएगा बाय बैलेंस सी डी, ये भी कब आ जाएगा बीस को, ठीक है, माइनस फिफ्टी फोर हंड्रेड, तीस छः सौ, नाइन्टी फाइव वन सिक्सटी है ना, थ्री थाउजेंड, ये आ गया three four thirty seven six four zero, check करिए।
ठीक है, तो एक साल का डेटा तैयार हो गया। क्वेश्चन नंबर 14 था, जो कि मेरा मानना है ये एक अच्छा क्वेश्चन है। इसके अंदर लेजर में ज़्यादा टाइमिंग नहीं लग रहा, लेकिन हाँ इसके वर्किंग नोट में अगर आपने जरा से भी मिस्टेक करी तो आपका गलत हो सकता है, ठीक है ना। तो एक बार फटाफट से करिए इसको ना, एक ऐसे भी कर सकते हो आप, अगर आप इसमें इस वाले पॉइंट में किसी को दिक्कत आ रही है तो मैं इसका ऑल्टरनेटिव बता देता हूँ। दैट इज आप क्या करोगे सर, 5 लाख, और इस 5 लाख में से आप सबसे पहले माइनस कर दोगे क्या 17,000, और फिर प्लस कर दोगे क्या आपका 28,800। तो नाउ आपके पास जो वैल्यू निकल के आया ना, वो वैल्यू निकल के आ गया आपके पास 5,11,800, ठीक है। अब इसके दो हिस्से कर दोगे, एक पार्ट बेच रहे हो और एक पार्ट नहीं बेच रहे हो। तो जो पार्ट आप बेच रहे हो दैट इज कितने का, 36 का है, नहीं कॉस्ट नहीं करना, वैल्यू। तो बाकी जो बच गया वो बच गया चार पिछहत्तर आठ सौ। अब इसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हो अगर आपको ये वाला समझ में, क्योंकि ऐसे टाइप का करा हुआ है, आपको जैसे अच्छा लगे। ये वाला आप 6 महीने का डेप लगा के, 9 महीने का डेप लगा के जीरो कर दोगे, और ये वाले पे कंटिन्यू पूरे साल का डेप लगेगा। चलिए नोट करिए।